आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा कि भाई अगर ये मैं सारी PENDING RETURN फाइल कर दूं जो कि गवर्नमेंट ने मुझे बोला है कि आपको हमने एमनिटी स्कीम दी है और आप PENDING RETURN फाइल कर दो, तो क्या सारी PENDING RETURN फाइल करने के बाद क्या मेरा रजिस्ट्रेशन मुझे दोबारा मिल जाएगा जो मेरा डिपार्टमेंट ने कैंसिल कर दिया था? क्या ये सच है? तो इस बात को हम पढ़ेंगे इस वीडियो में, तो आप अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि मेरे पास बहुत सारी कॉल्स आ रही है कि सर मेरे पास एक क्लाइंट आता है जिसने जुलाई 2017 में रजिस्ट्रेशन लिया, लेकिन उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया जुलाई 2018 में। क्यों कैंसिल हो गया? डिपार्टमेंट ने यह बोला कि भाई तुमने पिछले छह महीने की रिटर्न फाइल नहीं करी तो हम आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर रहे हैं। ये चीज बोली और रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया। अब वो मेरे पास दोबारा आता है कि कपिल जैन सर मुझे वही सेम रजिस्ट्रेशन चाहिए, वही GST नंबर चाहिए, क्या आप दिलवा दोगे, मैं सारी PENDING RETURN फाइल कर दूं। तो मैंने उसे कहा भाई बात सुन, इसकी कोई गारंटी नहीं है। गवर्नमेंट ने ये आपको ये बोला है कि आप अपनी PENDING RETURN फाइल कर लो, हम आपसे लेट फीस में रियायत लेंगे, लेकिन ये कहीं नहीं बोला हम आपका रजिस्ट्रेशन REVOKE कर देंगे। तो सर फायदा क्या होगा? अगर हमने सारी PENDING RETURNS लेट फीस के साथ भर दी तो फायदा क्या होगा? फायदा सुनो, आज की डेट में अगर कोई भी व्यक्ति GST रजिस्ट्रेशन लेने जाता है तो GST ऑफिसर उसकी एप्लीकेशन को जांच करता है। क्यों जांच करता है उसकी एप्लीकेशन को? इसके पीछे सर्कुलर है। एक सर्कुलर आया था 28 मार्च 2019 को, जिसमें डिपार्टमेंट ने बात बोली कि भाई जब भी कोई व्यक्ति नया रजिस्ट्रेशन लेने आए तो आप चेक करना कि उसने पिछले पाप क्या किए हैं। ऐसा तो नहीं है कि पिछली रिटर्न ने फाइल ना करी हो, पिछला टैक्स ना दिया हो और उसका डिपार्टमेंट ने रजिस्ट्रेशन कैंसिल किया हो। किस वजह से? सेक्शन 29 की वजह से कि आपने रिटर्न फाइल नहीं करी। तो अगर ऐसा केस है तो डिपार्टमेंट को यह हिदायत दी गई कि आप उसका नया रजिस्ट्रेशन ग्रांट मत करना और उसकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर देना। तो ऐसा बहुत जगह हुआ है, आपके शहर में भी हुआ होगा। मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि आप नया रजिस्ट्रेशन लेने गए और वहां पर असेसिंग ऑफिसर ने पैन नंबर से सर्च कर लिया। क्या सर्च कर लिया? भाई तेरे पास तो पुराना भी रजिस्ट्रेशन है और तूने तो इसकी रिटर्न ने फाइल नहीं करी, डिपार्टमेंट ने शू मोटो कैंसिल किया है, तो ऐसे केस में मैं तुझे रजिस्ट्रेशन नहीं दूंगा। ऐसे केस में व्यापारी क्या करता है, वो अपनी वाइफ के नाम पे, अपने भाई के नाम पे रजिस्ट्रेशन लेके काम चला लेता है, लेकिन उस GST नंबर पर उसे दोबारा रजिस्ट्रेशन नहीं मिलता, क्योंकि इस सर्कुलर में बात लिखी है कि आपकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट किया जा सकता है। तो अब है क्या इस एमनेटी स्कीम में? इसमें यह बोला हुआ है कि भाई अगर आपका कोई डिफॉल्ट हो गया तो आप अपनी रिटर्न ने फाइल कर दो, विद लेट फीस फाइल कर दो। इसके बाद, इसके बाद होगा क्या, आपका रजिस्ट्रेशन जो कैंसिल करा है शिवमोटो डिपार्टमेंट ने, जो सुमोटो डिपार्टमेंट ने कैंसिल करा है, आप ये चीज कह सकते हो कि भाई मैंने अपनी रिटर्न फाइल कर दी, मैंने जो भी टैक्स बनता था वो दे दिया, अब आप मेरा रिवोकेशन कर दो। सर रिवोकेशन कैसे हो सकता है? तो इस बात को समझो, हमने अपनी ये मैगजीन में लिखा कि भाई अगर आप रिवोकेशन करना चाहते हो तो इसकी डेट बढ़ा दी गई है 30 जून तक, आप रिवोकेशन फाइल कर सकते हो। लेकिन रिवोकेशन फाइल करने के लिए तुम्हें सेक्शन 30 की बात माननी पड़ेगी और रूल 23 की बात माननी पड़ेगी। अब ये मत कह देना कि मेरा रजिस्ट्रेशन कैंसिल हुआ था 2018 में और मैं सारी रिटर्न फाइल कर देता हूं और इसके बाद रिवोकेशन ऑटोमेटिक हो जाएगा। ऑटोमेटिक नहीं होगा। अगर यहां पर रिवोकेशन की कंडीशन सेटिस्फाई होंगी तभी आप अपना रिवोकेशन फाइल कर सकते हो, अदरवाइज नहीं फाइल कर सकते। ये बात समझना। तो सर हम क्यों करें लेट फीस जमा फिर जब रिवोकेशन भी नहीं होगा? भाई लेट फीस जमा इसलिए कर सकते हो कि आपके पाप धुल जाए। पाप कैसे धुल जाए? जो डिपार्टमेंट ने आपका रजिस्ट्रेशन सुमोटो कैंसिल करा है, ठीक है, अब आप रिटर्न फाइल कर दोगे और उसके बाद डिपार्टमेंट से ये कहोगे कि भाई मैं नया रजिस्ट्रेशन लेने जा रहा हूं। अब जब मैं नया रजिस्ट्रेशन लेने जा रहा हूं इसी पैन नंबर पे, अब मेरा कोई डिफॉल्ट नहीं है, आपकी रिटर्न मैंने फाइल नहीं करी थी, आपने कैंसिल कर दिया, अब मैंने सारी रिटर्न फाइल कर दी, तो आप मेरी एप्लीकेशन को रिजेक्ट मत करो, नए वाली एप्लीकेशन को। तो इस वजह से अगर आप चाहते हो तो जो एमनिटी स्कीम आई हुई है इसका बेनिफिट ले लेना, ठीक है। ये आपका अपना रिस्क है। कल को ये मत कहना कि भैया मैंने तो सारी रिटर्न फाइल कर दी, मैंने तो लेट फीस जमा कर दी, अब मुझे वही सेम रजिस्ट्रेशन दिलवाओ। डिपार्टमेंट फिर भी उसे रिजेक्ट कर सकता है, लेकिन यहां पर आपके चांसेस बढ़ जाएंगे, क्योंकि पहले जब आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल करा था किस वजह से करा था? क्योंकि आप डिफॉल्टर थे। अब आपने वो डिफॉल्ट को खत्म कर दिया, तो अगर आप नया रजिस्ट्रेशन लेने जाओगे तो आपको यहां पर रजिस्ट्रेशन मिलने के चांस ज्यादा होंगे। अगर आप बिना डिफॉल्ट खत्म करें अपना नया रजिस्ट्रेशन लेने जाओगे तो बिल्कुल नहीं मिलेगा, क्योंकि उसे वो सर्कुलर मना करता है। इसीलिए मैं आपसे कहता हूं अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखो, कुछ ना कुछ पढ़ते रहो। मैगजीन सबको मिल गई है ना, सॉफ्ट कॉपी भी मिल गई है, और हाँ हार्ड कॉपी हमने कोरियर कर दी है, रजिस्टर्ड पोस्ट कर दी है, आपके पास अगले 2-3 दिनों में आ जाएगी। सर हिंदी एडिशन, भैया हिंदी एडिशन भी जल्द आ जाएगा, सॉफ्ट कॉपी आ गई ना हिंदी एडिशन की, 10 तारीख तक उसे भी रजिस्टर्ड पोस्ट कर देंगे। अगर किसी ने अभी तक मैगजीन नहीं ली है तो वो हमारी मैगजीन ले सकता है। आपको ये वाला कंसेप्ट क्लियर हुआ? तो जिन लोगों के फोन ये आ रहे हैं कि भैया अगर मैं रिटर्न फाइल कर दूं तो क्या मेरा रजिस्ट्रेशन REVOKE हो जाएगा, दोबारा नहीं होगा, नहीं होगा, इस बात को समझ लेना, तभी होगा जब वो कंडीशन सेटिस्फाई करता होगा, रिवोकेशन के टाइम पीरियड में होगा। फायदा क्या है फिर रिटर्न फाइल करने का, कि जो आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हुआ है और आपको नया रजिस्ट्रेशन नहीं मिल रहा, उस पैन नंबर पर नया रजिस्ट्रेशन नहीं मिल रहा, उसके चांसेस बढ़ जाएंगे।
जब आप नया रजिस्ट्रेशन करने जाओगे, डिपार्टमेंट चेक करेगा तो आप वहां पर उसे सेटिस्फाई कर सकते हो कि मैंने अपनी सारी रिटर्न फाइल कर दी। ये बात आप समझ गए। आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना इस वीडियो का क्रक्स आपको क्लियर हुआ या नहीं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए मैं आपका दिल से धन्यवाद करता हूं। अगर मैगजीन अच्छी लगी है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना, और अगर आपको सैंपल कॉपी चाहिए तो इन नंबर पे व्हाट्सअप करके सैंपल कॉपी ले लेना, लेकिन सैंपल कॉपी मिलेगी लास्ट ईयर की। अगर करंट मंथ की मैगजीन चाहिए तो इस नंबर पर व्हाट्सअप करके पेड मेंबरशिप ले सकते हो, पेड मैगजीन ले सकते हो, और हमारी गूगल ड्राइव पेन ड्राइव भी ले सकते हो। अगर छोटे छोटे कोर्स चाहिए तो KJ Classes का ऐप डाउनलोड कर लो, उसमें छोटे छोटे कोर्स है। जैसे अभी हमने ब्रेन प्रोग्रामिंग का वेबिनार करा था, अगर किसी का वो मिस हो गया तो वो ऐप से परचेज कर ले। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.